आपका स्वागत करके मैं बहुत परसंड हूँ मैं खुद चल कर आपको लेने आता परन्तु अस्वस्त होने के कारण नहीं आ सका इतने वर्सों बाद आपसे वेंट करके मुझे भी अच्छा लग रहा है लंडन में मिले थे वो दशेहरे का दिन था हाँ, तब वहाँ इंडिया हाउस में भी आपके स्वागत का सुअफसर प्राप्त हुआ था बहुत समय बीद किया आपने रतनागिरी में हरीजन उद्धार का जो काम किया वो बहुत परसंड से नहीं है हरीजन? हाँ, मेरे विचार से शूद्ध सब्द का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए उसकी जगे हरीजन कहना ठीक है हरीजन तो हम सबी है आप जिने हरीजन कह रहे हैं यह शोशित हैं, पीडित है मेरे विचार में जिस जाती विवस्था कास्ट सिस्टम ने उन्हें इस दशा में लाया है उसे समाप्त कर देना चाहिए नहीं, नहीं, ऐसा करने से तो उल जहने बढ़ेंगी कास्ट सिस्टम में मेरा पूरा विश्वा से वो हिंदू धर्म से अलग नहीं है चारवर्णों में विभाजित ये विवस्था हिंदू धर्म का आधार है वो नेटरल है और जरूरी भी चुआ चूत इसके कारण पैदा नहीं हुई वो तो हिंदू धर्म के माते का कलंक है उसका अंग नहीं अगर वो हिंदू धर्म का अंग नहीं तो कलंग कैसे बन गई, चुआ चूत को समाप्त करने का एक ही रास्ता है, कास सिस्टम को मिटा दिया जाए, कास सिस्टम में महानशिक्ति छिपी हुई है, इसके कारण हिंदु धर्म विखरने से बच गया है, बच नहीं गया है मात्मा जी, कास सिस्टम के कारण हमारा धर्म, हमारा समाज समाप्त होने के निकट पहुँच गया है जिन्हें आप निम्न जाती का कहते हैं उन लोगों को अपने महान धर्म से अलग होने से बचाना है और जो अलग हो चुके हैं उन्हें वापस लाना है मैं भी धर्म परिवर्टन के विरुद्धू हूँ परन्त सदियों पहले जो दूसरा धर्म अपना चुके हैं उन्हें वापस लाने की कोई जुरूरत नहीं है उन्हें वापस आना भी नहीं चाहिए सोच समझ कर भले बुरे का विचार करके अगर कोई व्यक्ति हिंदुत को अपनाना चाहे तो उसे वापस अपने मूल धर्म में आने की स्वतद्रता क्यों न दी जाए हमारे धर्म के लोग कुछ ऐसी परिस्तितियों में घिर गए है कि दूसरे धर्मों के अन्युयाई उन्हें अपने बराबर आने का लालच देकर धर्म परिवर्तर पर मजबूर कर देते है इसलिए मैं कहता हूँ जिन प्रथाओं ने हमारे बीच उचनीच का भाव लाया है अब उनका कोई उप्योग नहीं है मैंने उनके पुतले चला दिये हैं इस प्रकार तो हिंसा बढ़ेगी यहिंसा नहीं, संघर्ष है संघर्ष और क्रांती से नई उप्योगी विवस्था का जन्म होगा आप भी तो सोतंतरता प्राप्ती के लिए संघर्ष कर रहे हैं क्या उसकी कोई सार्थक ता नहीं मेरा अगरह इस बात पर है कि आज़ादी, उचित और मैटिक साधनों से प्राप्त हो लोग अहिंसा के मार्क पर चले इतने विशाल देश को स्वाधीन कराना है शत्रू भेंकर साधन संपन है उसका सामना बिना हत्यारों के कैसे संभव है शत्रू के पास इतने ज़्यादा हत्यार है कि हम अपने थोड़े से हत्यार लेकर उनके साथ बिलकुल लड़ाई नहीं लड़ सकते और फिर केवल इसी कारण में अहिंसा के मार्क पर नहीं चल रहा मेरा विश्वास है कि अहिंसा पूर्वग बर्ताव करने से हिंसक मनुष्य का हिर्ड़ पर वर्तन होगा यदि एक गाल पर तमाचे खाने के बाद हम दूसरा गाल पेश करेंगे तो हमें दूसरे तमाचे के इस थान पर स्ने मिलेगा आपकी बात मनुष्यों के संबन्द में सच हो सकती है परंतु राक्षसों और पश्यों से ऐसी अपेक्षा नहीं की जा सकती जिन हत्यारों ने जलिया वाला बाग में सेकड़ो निर्दोष निरपराद लोगों को गोलियों से भून डाला उन्हें दूसरा अफसर नहीं दिया जा सकता शिरी कृष्ण को अंत में कंस और शिशुपाल का वद करना ही पड़ा देश की रक्षा के लिए सेनाई तो चाहिए संपूर आहिंसा का लक्ष असंभव है महान लक्ष चाहे कितनी दूर हो उसे सामने रख करके ही हम उसके निकट कहीं पहुंच सकते हैं हमें उसकी ओर चलना है उसी ओर चलना है मुझे लगता है हम कई बातों में एक दूसरे से सहमत नहीं है परंतु सावर कर मुझे इतना अधिकार तो है कि अहिंसा का प्रियोग करूँ अपने निजी प्रियोग के तराजू में पूरे राष्ट को रखने से पहले राष्ट के हित और अहित की बात जरूर सोच लेनी चाहिए मुझे आशा है हम फिर मिलेंगे और बातें करें